मंडिक शेतर की जनता, जिन्होंने मुझे अपना प्रतिनिधी चुनकर यहां उनके पक्ष की बात रखने का मौका दिया है, उनकी भ्याभारी हो। यह जगा मेरे लिए बहुत नहीं है, मैं एक नहीं सांसद हूँ, मगर मुझे इस बात का अभास है कि यह जो अठार्मी लोगसभा है, यह कोई सामान्य लोगसभा नहीं है। कि यह हम सब उन्हें जो है, वो हार्तिक बधाई देते हैं, साथ ही बधाई के पातर हैं, हम सब भारते जन्ता पाटी के लोग, जिन्हें यह सौभागय प्राप्त हुआ, और मैं यह भी मानती हूँ, कि हमारे भारत वर्ष की जन्ता, जिन्होंने एक स्थिर, सहज और सफल स चुना है, और एक संकल्प को चुना है, वो भी बधाई के पातर हैं, महोदे जी, हम सब जानते हैं, कि आज से 10 साल पहले, हमारे देश की अर्थवेवस्था का क्या हाल था, आज से 10 साल पहले, हमारी संघर्ष सील, जो एक चर्मराती और एक लड़कराती अर्थवेवस्थ जो कहीं 11 वार में नंबर पर थी और सारा देश जो है उसको लेकर चिंतित रहता था पिछले दस सालों में वह अर्थ विवस्था 11 से पांच में नंबर पर आई है और बहुत तिवरता से जो है तीसरे नंबर की तरफ जा रही है यह जो 2024 का बजट है यह सब वर्गों को जो है 2047 का जो संकल्प है कि विक्सित भारत का जो संकल्प है हम प्रथम एकॉनमी बनेंगे वो भी इस बजट से हम पूरी उमीद है एक कदम हम उस संकल्प के जो है वो करीब जाएगे महोदे जी पिछले साल हमारे हिमाचल परदेश में एक बहुत बड़ा प्रकृतिक संकट आया एक बहुत बड़ी बाड़ आई जिससे ना जाने कितने जन धन पशु जमीन की हमारे लोगों को जो है वो हानी हो गई लेकिन दुक की बात ये है कि अभी भी हमारा हिमाचल परदेश जो है उस त्रास्ति के परभाव से जो है उसके परभाव से उसकी हानी से बाहर नहीं आ पा रहा है और उसका जो मूल कारण है वो है वहां की जो कॉंग्रेस की सरकार है उनका जो लापरवाही है और उनकी जो भष्टाचार नीतियां है आज भी हमारे लोग जो है उस बाड़ के परभाव से जो पीडित है मैं आदर्निया और मानिया हमारी जो वित मंत्री है शिर्मती सिता रमन जी का मैं अभार व्यक्त करती हूँ कि उन्होंने हमारी हिमाचल की जनता के लिए जो है एक स्पेशल रिलीफ फंड की जो घोशना की है हम सब हिमाचल वासियों की तरफ से हम आपका अभिनंदन करते हैं और हम आपका अभार प्रियक्त करते हैं महोदे जी मुझे ये जानके और आपको बताकर इस बात की खुशी भी होती है और खेद भी होता है कि जितना काम पिछले दस वर्षों में हमारी भारतिय जनता पार्टी ने हिमाचल परदेश में किया है वो उतना काम हमारे आजादी के बाद साट सालों में भी हिमाचल परदेश में नहीं हुआ था आप सब हिमाचल जाते रहे होंगे और आप सब ने देखा होगा कि वहां पर जो है आज से आजादी के साथ साल तक सिर्फ कुछ रोड्स बने थे और वो भी हमारे माननिया जो पुर्व परधान मंतरी अडल बिहारी जी रहे हैं उन्होंने अपने कारेकाल में जो है वो ग्रामिन परधान मंतरी सडक योजना के अंतरगत वो रोड बनाये थे लेकिन पिछले दस मंतरी नरेंदर मोदी जी की सरकार ने हमारे क्षेतर को जो है एम्ज, ट्रिपल आइटी, आयायम जैसे वैश्विक स्तर के जो है वो संस्थान दिये हैं और वंदे भारत जैसी ट्रेन को हमारे हिमाचल में पहुंचाया है हमारे हिमाचल जैसे छोटे से राच्य को साड़े हजार करोड की लागत का मनालिक किर्टपूर जो है वो हाइवे दिया हुआ है जिसमें माने मोदे जी पांच से जाधा टनल है और सेंतिस से जाधा उसमें ब्रिजीज है ऐसे वैश्विक स्तर की जो है हमें इंफ्रास्ट्रेक्शर वहां पे मिली है और साथ ही पुरे देश हाईवे जो है वो पूरे विश्व के लिए जो है एक बहुत बड़ा उधारन है और उसके साथ ही 11,000 क्रोड के हाईडल प्रोजेक्स हमारे हिमाचल परदेश को दिये हैं अगर मैं ये सूची यहाँ पे रखूँ तो शायद आप लोगों का बहुत वक्त जो है इसमें लग ज जो है वो गैस्च्यूले का कनेक्शन लगा है एक भी सब्सक्राइब नहीं है और मेरा ये जो चूबहागये है अठारमी लोग सभा में मोहदेजी में ये सवबहागय है कि जब मैं यहाँ पे आई थी तब महिला आरक्षन बिल जो राजनिती में महिलाओं को जो है त्य थि या वश्य ही इंप्लोईमेंट हो या चाहे स्टार्ट अप इनोवेशन हो चाहे हमारे गरीब और मिडल क्लास को टेक्स रिलेक्सेशन हो या हमारे जो अनदाता किसान हो उन पर फोकस हो यह मैं इसे होलसम बजट कहती हूँ और मेरी एक प्रात्ना रहेगी हमारे सरकार से के हम मारे मंडिक शेत्र में अगर एक इंटरनेशनल एरपोर्ट हो तो अवश ही हमारी जनता का टूरिजम की दिश्टी से बहुत कल्यान होगा वह हमें जरूर इस विश्य में सोचे और मुझे लगता है यह जो बजट है हम हिमाचल के वासी जो है इसका पूरी तरीके से जो है वो वेलकम करते हैं और धन्यवाद